जय हिंद दोस्तों, मैं हूं सुजीत। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे इंडिया का Gdp Growth Rate में गिरावट और Economic Slowdown के बारे में। तो चलिए वीडियो का शुरुआत करते हैं। जीडीपी यानी ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट किसी भी देश का आर्थिक स्थिति को मापने का जरिया है। जीडीपी का आंकड़ा देश का अर्थव्यवस्था के प्रमुख उत्पादन क्षेत्रों में उत्पादन वृद्धि पर आधारित होता है। जीडीपी के अंदर प्रमुख कृषि, इंडस्ट्री और सर्विस, इन तीन क्षेत्र आते हैं और इन्हीं क्षेत्रों में उत्पादन वृद्धि या घटने की स्थिति से ही जीडीपी दर तय किया जाता है। भारत में जीडीपी की गणना प्रत्येक तीन महीने में किया जाता है, क्वार्टरली। इस साल इंडिया का जीडीपी Quarter 2 में घटकर चार पॉइंट पाँच परसेंट आ चुका है पाँच परसेंट से, और जुलाई सितंबर के बीच पॉइंट फाइव परसेंट गिरावट दर्ज किया जा चुका है। लास्ट ईयर दो हज़ार अठारह उन्नीस में Quarter 2 में इंडिया का जीडीपी था सात पॉइंट एक परसेंट। माना यह जा रहा है कि इस साल जीडीपी का ग्रोथ रेट बीते छः सालों में सबसे स्लो था। अगर हम लोग दुनिया के दस बड़े जीडीपी देशों के बारे में बात करें तो भारत छठवें पायदान पर आता है। पहले नंबर पर है यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, जिसका नॉमिनल जीडीपी है इक्कीस पॉइंट पाँच ज़ीरो छह ट्रिलियन, और दूसरे पायदान पर है चाइना चौदह पॉइंट दो चार दो ट्रिलियन के साथ। वही तीसरे पायदान पर है जापान पाँच पॉइंट दो तीन एक ट्रिलियन के साथ, और चौथे पायदान पर है जर्मनी चार पॉइंट दो एक ज़ीरो के साथ, और पांचवें पायदान पे है United Kingdom two point nine eight two trillion के साथ। वही छठे पायदान पर आता है Bharat two point nine three five trillion के साथ। वही सातवें पायदान में है फ्रांस, और आठवें पायदान में है Italy two point one six one trillion के साथ, और ब्राज़ील है नौवें पायदान पर two point zero nine five trillion के साथ, और दसवें पायदान पे है Canada one point eight two two trillion के साथ। गौर करने वाला बात यह भी है कि इंडिया अभी चाइना से दुनिया का फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी का रेस हारता हुआ नज़र आ रहा है। आखिर कौन सा रीज़न है इंडिया का इकोनॉमी स्लो डाउन होने का? ये सिर्फ इंडिया पे नहीं, इस समय पूरे दुनिया पर मंदी चल रहा है और बहुत सारा डेवलप्ड देश जैसे चाइना और यूएस के बीच ट्रेड वॉर चल रहा है। इंडिया में जितने भी बड़े बड़े इंडस्ट्री है, ऑटो सेक्टर है, वहाँ पर कंज्यूमर नीड बहुत कम हो चुका है, जिससे कि सेल्स और सर्विस पर बहुत इफेक्ट आया है और लोगों के जॉब्स पर भी उसका सीधा इफेक्ट आया है। ऑटो सेक्टर पर इस साल दो हज़ार चार के बाद भारी गिरावट दर्ज किया गया है। वहीं हम बात करें तो रियल एस्टेट बिजनेस के बारे में, इंडिया में टॉप थर्टी ऐसे सिटीज़ है जहां पर एक पॉइंट दो आठ मिलियन ऐसे हाउस है जो बनकर तैयार है लेकिन वो अनसोल्ड है और बिल्डर्स को बायर्स नहीं मिल रहा है।
बिल्डर्स प्रॉपर्टी डेवलप करता है बैंक से लोन लेकर, फिर उसे एक्सपेक्टेड बायर्स नहीं मिल पाता क्योंकि लोगों के पास इतना पैसा ही नहीं है। और दो हज़ार सत्रह में आए रियल एस्टेट रेगुलेशन एक्ट के तहत अगर प्रॉपर्टी डेवलपर बायर से बुकिंग के नाम पर लिया हुआ पैसा अगर तय वक्त पर प्रॉपर्टी अपने बायर को दे नहीं सकता तो उसे लिया हुआ अमाउंट पर बायर को इंटरेस्ट या फिर वो अमाउंट को रिफंड भी करना पड़ सकता है। अगर बिल्डर तय वक्त पर अपना प्रॉपर्टी बेच नहीं पाता है तो उससे स्टील इंडस्ट्री और सीमेंट फैक्ट्री ये सब पर सीधा इफेक्ट होता है। इंडिया का ज़्यादातर पॉपुलेशन लोअर मिडिल क्लास और मिडिल क्लास से बिलोंग करता है और इस कैटेगरी के लोगों का वेज रेट भी बहुत कम है। तो इस कैटेगरी के लोग अपना ज़रूरी नीड्स पूरा कर सकते हैं लेकिन उतना पैसा बैंकों में सेविंग नहीं कर सकते। तो उसी वजह से बैंकों का भी लिक्विडिटी के कमी के कारण उसे खतरा मंडराता रहता है। इंडिया में अभी अनएम्प्लॉयमेंट रेट छह पॉइंट एक परसेंट पर आ चुका है, जो बीते चालीस सालों में सबसे ज़्यादा है। इंडिया का जीडीपी में गिरावट का और एक रीज़न ये भी है नोटबंदी यानी कि डीमोनेटाइजेशन। इससे ज़्यादा effect small scale micro medium businesses firm को हुआ है क्योंकि उन लोगों का ज़्यादा ट्रांजैक्शन कैश पर होता था। रिपोर्ट के मुताबिक नोटबंदी के बाद पंद्रह पॉइंट तीन एक लाख करोड़ रुपए हमारे बैंक पर रिटर्न हुए, लेकिन दस हज़ार सात सौ बीस करोड़ रुपए करेंसी को जंग किया जा चुका था, यानी कि वो कैश हमारे बैंकिंग सिस्टम पर कभी भी रिटर्न नहीं हुआ। और उसी के आठ महीने बाद ही जीएसटी लागू हो चुका था, जिससे बहुत सारे बिजनेस फर्म तैयार नहीं था। इन्हीं रीजनों के वजह से बहुत सारे बिजनेस फर्म जॉब प्रोड्यूस नहीं कर पा रहे हैं। आरबीआई के एक रिपोर्ट के मुताबिक महंगाई दर इंडिया में अगले तीन महीने में चरम पर होगा। लेकिन जीएसटी इम्प्लीकेशन एक अच्छा स्टेप था, जिसे सरकार के पास बहुत सारा इनडायरेक्ट टैक्स जमा हो चुका था और इस स्टेप से फ्यूचर में आर्थिक स्थिति सुधारने में भी काम आएगा। वैसे तो बहुत सारे फैक्टर हैं जिससे इकोनॉमी स्लो डाउन हुआ है और सरकार ने भी इकोनॉमी को बूस्ट करने के लिए बहुत सारे कदम उठाए हैं, जैसे कॉर्पोरेट टैक्स में कटौती इत्यादि, जिसके बारे में हम लोग दूसरे वीडियो में चर्चा करेंगे।
तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही नीचे कमेंट बॉक्स पर अपना सुझाव बताइए।